आपकी assignment में torque के बारे में बताया torque का formula बताया torque अगर angle 0 180 है तो torque 0 90 है तो max ये बताया फिर method 1 बताया जो मैंने नहीं बताया आपको करने के जुरूज भी नहीं है method 1, 2, 3, कुछ नहीं करना 2 method है, first तो रहने 2 आप simple method 3 पे आओ force into perpendicular distance और method 1 पे आओ जो की सीधा formula rf sin theta कुछ करना नहीं है ये कुछ करने की चीजबत नहीं है तो ये मैंने example बताया force को h से multiply करेंगे सीधा torque आएगा दो तरीकों से बताया इसमें भी आपके assignment दो तरीके लिखे हुए है हम सीधा method 2 करेंगे force को perpendicular distance से multiply करेंगे example